नमस्कार। आदर्श विद्या मंदिर की कक्षा बारह लेखा शास्त्र की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने अध्याय दो, नए साझेदार का प्रवेश से संबंधित कुछ बातों का अध्ययन किया था। उसी क्रम में आज हम इसी अध्याय से संबंधित एक सबसे महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसका नाम है ख्याति, अर्थात जिसको हम इंग्लिश में गुडविल के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आखिर ख्याति होती क्या है, उसको किस प्रकार से हम परिभाषित कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपके सामने स्क्रीन पर लिख रखा है कि ख्याति एक अदृश्य संपत्ति है। ख्याति एक अदृश्य संपत्ति है, अर्थात सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ख्याति है वो आँखों से दिखाई नहीं देती है, जिसका वर्णन करना सरल है लेकिन परिभाषित करना कठिन है। कहने का मतलब यह है कि ख्याति है, अपन सामान्य शब्दों में तो इसका वर्णन कर सकते हैं किसी भी प्रकार से, परंतु इसको एक निश्चित शब्दों में परिभाषित करना सबसे कठिन है। यह व्यवसाय के अच्छे नाम, प्रतिष्ठा एवं संबंधों से मिलने वाला लाभ है। अर्थात ख्याति सामान्य तौर पर कहने का मतलब यह है कि कोई भी व्यवसाय होता है, उसका अच्छा नाम, उसकी प्रतिष्ठा, उसके अन्यों के साथ में संबंध, इन सब का सामूहिक तौर पर मिलने वाला एक लाभ है। यह वह आकर्षण शक्ति है जो ग्राहकों को लाती है। हम कहीं पर भी कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं तो जो अच्छा हमें सामान देता है, जिस व्यवसायी अर्थात जिस व्यवसाय, जिस संस्था का अच्छा प्रतिष्ठा हो, अच्छा नाम हो तथा उस व्यवसायी के अच्छे संबंध रखता हो, उसी से हम वो सामान खरीदना चाहते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जो गुडविल होती है वो एक, एक प्रकार की आकर्षण शक्ति होती है जो ग्राहकों को उस व्यवसाय पर लाती है। व्यवसाय की प्रतिष्ठा को मौद्रिक मूल्यांकन ही ख्याति है। अब कहने का मतलब ये है कि जो व्यवसाय की जो प्रतिष्ठा होती है, जो नाम होता है, उसी को ही मुद्रा के रूप में मूल्यांकित करना अर्थात मुद्रा के रूप में मापना ही ख्याति कहलाता है। जैसा कि हमने ऊपर वर्णन किया था कि इसका एक निश्चित भाषा में तो हम इसको समझ सकते हैं, परंतु एक सिस्टम से परिभाषित करना कठिन है। फिर भी कुछ विद्वानों ने अपने अनुसार जो ख्याति होती है उसको परिभाषित किया है। तो उसमें सबसे पहले जो हमारे लॉर्ड एल्डन है, एक विद्वान हुए हैं लॉर्ड एल्डन, उन्होंने एक ख्याति की परिभाषा है वो प्रस्तुत की है। जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर है कि लॉर्ड एल्डन एल्डन ने क्या कहा कि ख्याति इस संभावना के अतिरिक्त और कुछ नहीं है कि पुराने ग्राहक पुराने स्थान को ही चुनते हैं। सामान्य शब्दों में अगर मैं समझाना चाहूँ इस परिभाषा को, तो लॉर्ड एल्डन ने यह कहा है कि ख्याति उस एक संभावना के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है कि एक जगह कोई ग्राहक कोई सामान खरीद लेता है और वो स्थान, वो सामान और वो प्रतिष्ठान उस ग्राहक को अच्छा लगता है तो वो हमेशा उसी स्थान पर जाना चाहता है, अर्थात उसी स्थान से अपना कोई भी सामान है खरीदना चाहेगा। इसी प्रकार से लॉर्ड लिंडले ने भी एक परिभाषा दी है। उन्होंने बोला है कि ख्याति संबंधों तथा प्रसिद्धि से होने वाला लाभ है। उनके कहने का मतलब ये कि ख्याति और कुछ नहीं है। ख्याति जो व्यवसायी होता है, उस व्यवसाय का जो व्यवसायी होता है उसके अच्छे संबंध, अर्थात उसका संबंध किस प्रकार का है, किस प्रकार का वो अपने ग्राहकों के साथ में व्यवहार रखता है, और फिर उस संबंध के पश्चात उस ग्राहकों द्वारा उस व्यवसाय की की गई प्रसिद्धि से होने वाला लाभ है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। अब हम ख्याति के बारे में समझा कि ख्याति को का सामान्य अर्थ क्या होता है, उसकी कुछ विद्वानों ने क्या परिभाषाएँ दी है। तो अब आगे हम चलते हैं कि जो हमारी ख्याति होती है, गुडविल होती है, उसकी विशेषताएँ क्या-क्या होती है। महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, कई बार परीक्षा में आ भी सकता है कि ख्याति की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए। तो आपके सामने स्क्रीन पर है। सबसे पहले ख्याति की क्या विशेषता है कि ख्याति व्यवसाय की आदर्श अर्थात अमूर्त संपत्ति है, जिसको न तो हम छू सकते हैं और न ही हम उसको देख सकते हैं। दूसरी, यह एक मूल्यवान संपत्ति है। देखा जाए तो किसी भी व्यवसाय की सबसे मूल्यवान जो संपत्ति होती है वो उसकी गुडविल ही होती है, वो उसकी ख्याति ही होती है। जिस व्यवसाय की जितनी गुडविल होती है, जितनी ख्याति होती है, उस व्यवसाय का आगे बढ़ने का उतना ही अच्छा चांस होता है। अगला, यह अधिक लाभार्जन में सहायक होती है। जिस व्यवसाय की जितनी अधिक गुडविल होगी तो वहाँ पर ग्राहक है वो भी अधिक मात्रा में जाएँगे, जिससे उस व्यवसाय का लाभार्जन है वो अधिक मात्रा में होगा।
चौथा पॉइंट है, यह एक ऐसी आकर्षण शक्ति है जो कि ग्राहकों को उनके पुराने स्थान पर लाती है। और पांचवा, इसका मूल्य परिवर्तित होता रहता है। गुडविल का मूल्य कोई निश्चित नहीं रहता है। ज्यों ज्यों किसी व्यवसाय की ख्याति बढ़ती रहती है, प्रतिष्ठा बढ़ती रहती है, नाम बढ़ता रहता है, नाम होता रहता है, तो उसी प्रकार से उस गुडविल का मूल्य है वो भी परिवर्तित होता रहता है। तो ख्याति की प्रमुख ये पांच विशेषताएं होती है। अब जो ख्याति होती है, जैसा कि हमने पढ़ा कि ख्याति का जो मूल्य है वो परिवर्तित होता रहता है, तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि मूल्य जो परिवर्तित होता रहता है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, अर्थात किन बातों के द्वारा उस ख्याति का मूल्य है वो परिवर्तित होता है। तो सबसे पहले व्यवसाय का सुविधाजनक स्थान। व्यवसाय के सुविधाजनक स्थान से मतलब है कि कोई भी ग्राहक आसानी से उस स्थान पर पहुंच सके, तो उस व्यवसाय की जो ख्याति है वो भी अधिक होगी। दूसरा है प्रबंध कुशलता। उस व्यवसाय को चलाने वाले जो प्रबंधक है उनकी कुशलता किस प्रकार की है, उस व्यवसाय को किस प्रकार से वो चलाते हैं, वो भी ख्याति के मूल्य को प्रभावित करती है। अगला है व्यवसाय की दीर्घकालीन अवधि। जो व्यवसाय जितना पुराना होगा उसकी ख्याति भी उतनी ही अधिक होगी। तो कहने का मतलब ये है कि जो जो व्यवसाय की अवधि बढ़ती है तो उसकी गुडविल भी बढ़ती है। अगला है वस्तु की प्रकृति, अर्थात जो उस व्यवसाय द्वारा जो व्यवसाय किया जाता है जिस वस्तु का, उस वस्तु की प्रकृति किस प्रकार की है, किस प्रकार की वस्तुओं का वो व्यवसाय करता है, उसी प्रकार से उसकी ख्याति भी बढ़ती है। अर्थात जो वस्तु की प्रकृति होती है वो भी गुडविल की जो मूल्य होता है उसको प्रभावित करती है। अगला है लाइसेंस का होना। आज के समय में हम कोई भी वस्तु खरीदते हैं तो एक अच्छे प्रतिष्ठान से खरीदना चाहते हैं, आईएसआई मार्का या अन्य किसी व्यापारिक जो ट्रेडमार्क होते हैं वो देखकर हम खरीदते हैं। तो अगर उस वस्तु का लाइसेंस है, उस संस्था का अगर लाइसेंस है, तो हम वहीं से ही वो वस्तु खरीदना चाहेंगे। अर्थात कहने का मतलब ये है कि लाइसेंस का होना भी किसी व्यवसाय की जो ख्याति है उसके मूल्य को परिवर्तित करता है, बढ़ा सकता है। इसी प्रकार से अगला जो बिंदु है अपना एकाधिकार। अगर मान लीजिए कि बाजार के अंदर किसी वस्तु को बेचने वाला एक ही प्रतिष्ठान है तो उसकी ख्याति स्वेच्छा से अपने आप ही बढ़ जाएगी, स्वतः ही बढ़ जाएगी। क्यों? कि उसकी प्रतिस्पर्धा में कोई दूसरा व्यवसायी है ही नहीं। इसी प्रकार के से जोखिम की मात्रा, लाभों की प्रवृत्ति, भावी भविष्य में होने वाली प्रतिस्पर्धा, पूंजी की मात्रा तथा उत्पाद की किस्म, ये अन्य कारक भी है जिसके द्वारा जो ख्याति का मूल्य है उसको प्रभावित करते हैं और उसके कारण ख्याति के मूल्य में परिवर्तन होता रहता है। अगला जो बिंदु है वो हमारा है कि ख्याति के मूल्यांक मूल्यांकन की आवश्यकताएँ क्यों पड़ती है। क्योंकि क्यों हमें ये जाने कि किसी भी ख्याति है, कोई भी व्यवसाय की ख्याति है, उसको मुद्रा के रूप में मूल्यांकित हम क्यों करें, हमें क्या आवश्यकता है। तो सबसे पहले किन किन परिस्थितियों में ख्याति के मूल्यांकन की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात हम ख्याति का मूल्यांकन करते हैं। तो सबसे पहला जो कारण है वो है जब एक नया साझेदार प्रवेश करता है, तब उस प्रतिष्ठान की जो ख्याति होती है उसका मूल्यांकन किया जाता है। क्यों? कि हमने पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि जब नया साझेदार प्रवेश करता है तो वो भावी लाभों में हिस्सा प्राप्त करने के लिए अपने साथ में ख्याति की राशि लाता है। इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा कि उस व्यवसाय की जो ख्याति है, जो गुडविल है, उसका मूल्यांकन करना पड़ेगा। अगला, जब वर्तमान साझेदारों के मध्य लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन हो, तभी हमें ख्याति का मूल्यांकन करना पड़ेगा। अगला, जब कोई साझेदार अवकाश ग्रहण करता है अथवा साझेदार की मृत्यु हो जाती है, तब भी हमें ख्याति का मूल्यांकन करना पड़ेगा। क्यों? कि अवकाश ग्रहण करने वाला साझेदार या जो जिस साझेदार की मृत्यु हो जाती है उसके उत्तराधिकारी को उस जो उसके हिस्से की ख्याति है उसको हमें चुकाना पड़ेगा, उसका भुगतान करना पड़ेगा। इसलिए भी हमें ख्याति का मूल्यांकन करना पड़ता है। अगला बिंदु है जब फर्म का व्यवसाय बेचा जाता है। मान लीजिए कि एक फर्म है, उसको हमें बेचना है, तब भी हमें यह मूल्यांकन करना पड़ेगा कि इस फर्म की गुडविल कितनी है। क्यों? कि जिसको हम व्यवसाय बेचेंगे उससे हम उस गुडविल, उस ख्याति की है वो मुद्रा के रूप में राशि वसूल करेंगे। और अंतिम बिंदु है जब दो फर्मों का एकीकरण हो जाता है। दो फर्मों का एकीकरण से मतलब है कि दो फर्में आपस में मिल जाती है, एक फर्म में दो फर्में मिलकर एक फर्म में परिवर्तित हो जाती है, तब भी ख्याति का मूल्यांकन किया जाता है। अब अगला जो बिंदु है वो है ख्याति के प्रकार, कि ख्याति आखिर कितने प्रकार की होती है। तो प्रमुख रूप से ख्याति है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है क्रय की गई ख्याति और दूसरी होती है स्व अर्जित ख्याति। क्रय की गई ख्याति से मतलब होता है कि जब मान लीजिए कि एक कहीं पर प्रतिष्ठान है वो स्थापित है और कोई अन्य व्यक्ति उस प्रतिष्ठान को खरीदता है, तो उसके साथ में उस प्रतिष्ठान की ख्याति भी उसके पास में चली आती है, जिसे बोला जाता है क्रय की गई ख्याति। और स्व अर्जित ख्याति से मतलब नाम से स्पष्ट हो रहा है कि उस प्रतिष्ठान ने, उस व्यवसायी ने उस गुडविल को प्राप्त किया है, अर्जित किया है, उसे स्व अर्जित ख्याति कहते हैं। तो सबसे पहला अपना बिंदु है क्रय की गई ख्याति।
किसी व्यवसाय को क्रय करते समय यदि क्रय प्रतिफल व्यवसाय की शुद्ध संपत्तियों के मूल्य से अधिक है तो यह आधिक्य ही क्रय की ख्याति कहलाती है। कहने का तात्पर्य यह है कि जब कोई नया व्यवसाय क्रय किया जाता है और उसमें मान लीजिए कि उसकी कुल संपत्तियाँ हैं वो पाँच लाख रुपए की है, परंतु उसके बदले में वो छह लाख रुपए का भुगतान करता है, तो जो छह लाख में से कुल संपत्तियों का मूल्य पाँच लाख रुपए घटाने के पश्चात जो एक लाख रुपए रहा वो ही उस व्यवसाय की ख्याति कहलाती है। अर्थात इसका सूत्र क्या हो गया, गुडविल बराबर हो गया परचेज कंसिडरेशन, उसमें से हम घटा देंगे माइनस नेट एसेट्स, तो उसके पश्चात की जो अधिक्य बचा वही गुडविल की राशि कहलाती है। यह किसी व्यवसाय के क्रय करते समय उत्पन्न होती है। पुस्तकों में इसका लेखा किया जाता है क्योंकि इसके लिए प्रतिफल का भुगतान किया गया है। अगर हमने व्यवसाय खरीदा है और उसके साथ में हमने अगर ख्याति का मूल्य भी चुकाया है तो इसको हम हमारे चिट्ठे में प्रदर्शित करेंगे, इसको संपत्ति के रूप में माना जाएगा। अब दूसरे प्रकार की जो ख्याति है वो है हमारे सामने स्व अर्जित ख्याति, अर्थात खुद के द्वारा अर्जित की गई ख्याति। इसकी क्या विशेषताएँ होती है? यह एक व्यवसायिक संस्था के अच्छे संबंधों और यश का मूल्य है जो व्यवसाय में सर्जित किया जाता है। लेखा मानक 26 व इंडियन एएस 38 के अनुसार इसका लेखा पुस्तकों में नहीं किया जाता है। इसको हम किसी प्रकार से पुस्तकों में नहीं दिखाएँगे। इस प्रकार की ख्याति के मूल्यांकन का प्रश्न फर्म के पुनर्गठन के समय उत्पन्न होता है। अर्थात इस प्रकार की ख्याति का मूल्यांकन हम तभी करते हैं जब हमें क्या करना होता है, फर्म का पुनर्गठन करना होता है। और फर्म का पुनर्गठन कब किया जाता है, हमने देखा है कि जब या तो कोई नया साझेदार प्रवेश करता है तब, और अगले अध्याय में भी हम पढ़ेंगे जब हमारे जो साझेदार होता है उसने अवकाश ग्रहण कर लिया हो या किसी साझेदार की मृत्यु हो जाती है, तभी फर्म का पुनर्गठन किया जाता है। तो हमने पढ़ा कि ख्याति दो प्रकार की होती है, एक क्रय की गई ख्याति और दूसरी है स्व अर्जित ख्याति। अब अपना जो अंतिम बिंदु है इस वीडियो का वो है ख्याति की प्रकृति, अर्थात नेचर ऑफ गुडविल, कि ख्याति कितने की प्रकृति क्या-क्या होती है, किस प्रकार की ख्याति होती है। तो सबसे पहले होती है संस्थागत ख्याति या बिल्ली के स्वभाव की ख्याति। याद रखना है कि पहली ख्याति कौन सी होती है, संस्थागत ख्याति या बिल्ली के स्वभाव की ख्याति, इंस्टीट्यूशनल गुडविल और कैट गुडविल।
अब इसे कहते हैं कि किसे हैं वो देखिए कि ऐसी ख्याति संस्था की प्रतिष्ठा अच्छे नाम, उसके माल की प्रसिद्धि के कारण बनती है। संस्था के स्वामी के परिवर्तन का उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। इस प्रकार की ख्याति का मूल्य सबसे अधिक होता है। इससे बिल्ली के स्वभाव की ख्याति भी कहा जाता है, क्योंकि बिल्ली अपना स्थान अर्थात घर नहीं छोड़ती है, चाहे उसका स्वामी बदल जाए। साधारण शब्दों में अगर मैं आपको समझाऊं कि संस्थागत ख्याति का मतलब क्या होता है कि ये किसी संस्था की ख्याति होती है, किसी व्यक्ति विशेष की ख्याति नहीं होती है। अगर उस संस्था का मालिक बदल भी जाता है तो ख्याति उस संस्था की वैसी की वैसी बनी हुई रहती है। इसीलिए इसको बिल्ली के स्वभाव की ख्याति कहते हैं। जिस जिस प्रकार से किसी घर में एक बिल्ली आती है और कोई उस घर का मालिक उस बिल्ली को दूध है वो पीने के लिए देता है या कुछ खाने के लिए देता है, और कुछ समय पश्चात अगर उस घर का मालिक बदल जाता है, अर्थात वो मालिक अपना घर बेच देता है और कोई नया मालिक आ जाता है, तो वो बिल्ली उसी घर में आएगी, वो पुराने जो घर का मालिक है उसके साथ में नहीं जाएगी। तो उसी प्रकार से अगर कोई प्रतिष्ठान बेच भी दिया जाता है तो वो जो ग्राहक होते हैं वो उसी प्रतिष्ठान पर आएँगे। तो इस प्रकार की ख्याति है वो संस्थागत ख्याति या बिल्ली के स्वभाव की ख्याति कहलाती है और सबसे अधिक मूल्य इसी प्रकार की ख्याति का होता है। दूसरे प्रकार की जो ख्याति होती है वो है अपने व्यक्तिगत ख्याति या कुत्ते के स्वभाव की ख्याति, अर्थात पर्सनल गुडविल और डॉग गुडविल। व्यक्तिगत ख्याति नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि ये अपनी खुद की व्यक्तिगत ख्याति होती है, प्रतिष्ठान की ख्याति नहीं होती, ये खुद व्यक्ति अर्थात स्वामी की ख्याति होती है। जब किसी व्यवसाय की ख्याति उसके स्वामी के व्यक्तित्व, कुशलता, व्यवहार आदि के कारण हो तो उसे व्यक्तिगत ख्याति कहते हैं। व्यवसाय के मालिक बदल जाने पर ख्याति भी उसके साथ चली जाती है। ग्राहक उस संस्था से संबंध बना लेते हैं जहां पुराना स्वामी चला जाता है। ऐसी ख्याति को कुत्ते के स्वभाव वाली ख्याति कहा जाता है, क्योंकि कुत्ता स्वामी भक्त होता है। जहां स्वामी जाता है कुत्ता भी वहीं चला जाता है। इस तरह की ख्याति का मूल्य संस्थागत ख्याति से कम होता है। ऐसी जो ख्याति होती है वो पेशे अर्थात प्रोफेशन वाले व्यवसाय में होती है, जैसे डॉक्टर, सीए, एडवोकेट आदि, सीए, एडवोकेट आदि। अर्थात जैसे मान लीजिए कि एक डॉक्टर है, वो एक स्थान पर काम करता है, परंतु वह डॉक्टर उस डॉक्टर का वहाँ से स्थानांतरण हो जाता है और वह किसी दूसरे स्थान पर चला जाता है। परंतु उस डॉक्टर ने पुराने वाले स्थान पर इतना अच्छा काम किया, इतनी अच्छे रोगियों की इलाज किया कि वहाँ पर उसकी गुडविल हो गई, उसकी प्रतिष्ठा हो गई।
अब क्या होगा कि अगर वो डॉक्टर दूसरे स्थान पर चला भी जाता है तो जो पुराने रोगी है वो अपना इलाज कराने उस नए स्थान पर भी चले जाएँगे। इसीलिए इसको कुत्ते के स्वभाव की ख्याति भी कहते हैं। जिस प्रकार से अगर एक स्वामी किसी घर में रहता है और वहाँ पे उसने कुत्ता पाल रखा है, परंतु वो स्वामी वह स्थान बेच देता है, वह घर बेच देता है और दूसरे घर में चला जाता है, तो वो जो पाला हुआ कुत्ता है वो भी अपने स्वामी के साथ में चला जाता है। तो इस प्रकार की ख्याति को कुत्ते के समान की ख्याति कहते हैं। और सबसे अंतिम जो ख्याति है वो है आकस्मिक घटना संबंधी ख्याति या चूहे के स्वभाव वाली ख्याति। ऐसे व्यवसायी जिनकी ख्याति स्थिर नहीं होती है, अर्थात छोटी बड़ी घटनाओं के साथ ख्याति का मूल्य बढ़ जाता है अथवा कम हो जाता है, आकस्मिक घटना संबंधी ख्याति कहलाती है। इसे चूहे के स्वभाव वाली ख्याति भी कहते हैं। चूहा न तो स्वामी भक्त होता है और न ही किसी स्थान का वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमता रहता है। चूहे के स्वभाव के ग्राहक किसी विशेष दुकान अथवा किसी विशेष व्यक्ति से लगाव नहीं रखते हैं। इस तरह की ख्याति का मूल्य बहुत ही कम होता है। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए कि एक दुकान है, वो सबसे कम मूल्य पर किसी वस्तु को बेच रही है, तो एक समय तो उस दुकान, उस संस्था की ख्याति बहुत बढ़ जाएगी, वहाँ पर ग्राहक है वो बहुत अधिक मात्रा में पहुँचने लग जाएँगे। परंतु वो जो ख्याति है वो कुछ समय के लिए ही है। मान लीजिए कि कोई दूसरी संस्था उससे भी कम मूल्य पर अगर वस्तु बेचने लग जाए तो सारे के सारे ग्राहक हैं वो उस नए स्थान पर चले जाएँगे, अर्थात नया जो दुकानदार है उसके पास में चले जाएँगे। जिस प्रकार से एक चूहा है वो किसी घर में भी स्थित नहीं रहता, टिककर नहीं रहता, उसे जहाँ खाने को मिलता है वो वहीं पर ही चला जाता है, न तो वो स्वामी भक्त होता है और न ही किसी घर में टिककर रहता है। तो इसी प्रकार से वो ग्राहक भी किसी निश्चित दुकानदार के पास में नहीं जाते, वो समय समय पर इधर उधर जाते रहते हैं। अर्थात जो दुकानदार, जो संस्था कम मूल्य पर माल बेचेगी तो वहाँ पर उस कम मूल्य पर, सबसे कम मूल्य पर जब माल बेचेगी तब तक तो उसकी ख्याति बनी रहेगी, परंतु उससे कम मूल्य पर अगर दूसरा प्रतिष्ठान या दूसरा दुकानदार माल बेचने लग जाएगा तो उसकी ख्याति कम हो जाएगी और जो कम मूल्य पर माल बेच रहा है उसकी ख्याति बढ़ जाएगी और जो ग्राहक होंगे वो उससे कम मूल्य पर माल देने जो बेच रहा है उसके पास में चले जाएँगे। तो इस प्रकार की ख्याति है वो आकस्मिक घटना संबंधी ख्याति या चूहे के स्वभाव वाली ख्याति कहलाती है। तो आज हम इस वीडियो में ख्याति से संबंधित जितने भी पॉइंट है, जितने भी बिंदु है, उनके बारे में अध्ययन किया है। अगले वीडियो में हम ख्याति से संबंधित आगे किस प्रकार से पुस्तकों में लेखा किया जाता है, किस प्रकार से इसकी गणना की जाती है, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद। जय भारत।